Hello friends, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. So इस क्लास में हम लोग डिस्कस करेंगे Punjab Principal Exam जो 2019 में हुआ था, उसमें general knowledge के जो क्वेश्चंस पूछे गए थे उनको हम एनालाइज करेंगे कि वो कौन से क्वेश्चंस थे, किन फील्ड से वो क्वेश्चंस आए थे और वो आपको कहाँ से पढ़ना है। सो बेसिकली ये आपको डायरेक्ट करने में हेल्प करेगा that how you can use your time really judiciously, because इस एग्जाम में अब बहुत कम टाइम रह गया है। So how you can revise the general knowledge portions, तो Previous Year Question से उसका बहुत आइडिया लग जाता है। So there were total of 40 questions from general knowledge asked in that particular paper. तो हम इसको दो वीडियोस में कवर करेंगे। In this particular video we will be discussing 20 questions, most of those from history and polity, जो कि उस क्वेश्चन, उस क्वेश्चन पेपर में पूछे गए थे। सो let us start. पहला क्वेश्चन था, the Khilafat movement subsided following what? So Khilafat movement जो मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का एक टॉपिक है, तो खिलाफत मूवमेंट 1919 में शुरू हुई थी, which also formed the basis for non cooperation movement. तो खिलाफत मूवमेंट सबसाइड क्यों हो गई थी, यानी कि ख़त्म क्यों हो गई थी? तो चार ऑप्शंस हैं। First is withdrawal of support by Congress, Congress ने सपोर्ट विड्रॉ कर ली थी। सेकंड is कि अंग्रेज़ों ने डिस्क्रिमिनेशन की पॉलिसी छोड़ दी थी, ये बिल्कुल भी सही नहीं है और ना ही कांग्रेस ने सपोर्ट विड्रॉ की थी। Third is reservation of seats for Muslims, कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के अकॉर्डिंग जो मुस्लिम्स थे उनको सेपरेट इलेक्टोरेट मिल गए थे, इसलिए उन्होंने प्रोटेस्ट छोड़ दिया। This reason is also not correct. Fourth is the assumption of power by Mustafa Kemal Pasha in Turkey and abolition of the caliphate, यानी कि टर्की में कैलिफेट को एबॉलिश कर दिया गया था और वहां पे एक नया रूलर आया था जिसका नाम था Mustafa Kemal Pasha. Now this is the actual reason. So option 4 is the correct answer. Next question, the headquarters of the Ghadar party. एक और क्वेश्चन जो आपको मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री से आता है कि गदर पार्टी के हेडक्वार्टर्स कहां पर एस्टैब्लिश किए गए थे। The answer to this is C, San Francisco. So जो बाकी के ऑप्शंस आपको दिए गए हैं they are quite confusing, Moscow, Berlin and Los Angeles. Generally अगर हमें ये याद रह जाए कि वो पार्टी का हेडक्वार्टर यूएसए में था, तो ये दो सिटीज़ हैं जिसमें हम कंफ्यूज कर सकते हैं, San Francisco and Los Angeles, तो इसलिए ये ऑप्शन दिया गया है। उसके अलावा बर्लिन ऑप्शन इसलिए दिया गया है क्योंकि उस वक्त जो रेवोल्यूशनरीज थे वो उस तरह की कंट्रीज में गैदर हो रहे थे जो कि जिनका सेंटिमेंट ब्रिटिश इंडिया के अगेंस्ट हो, तो उनमें एक बर्लिन भी था, because Germany was against the British in first as well as in second world war. तो इसलिए ये ऑप्शंस जो हैं they can be confusing. The answer is C, San Francisco.
Third question, whom did Gandhi ji regard as his guru in politics? Gandhi ji किसे अपना गुरु मानते थे पॉलिटिक्स में? तो 1915 में गांधी जी इंडिया वापस आए साउथ अफ्रीका से, और वापस आने के बाद करीब एक से डेढ़ साल तक उन्होंने इंडिया में, पूरे इंडिया में उन्होंने वो घूमे हर जगह, हर लोगों की प्रॉब्लम सुनी ताकि उनके जो प्रॉब्लम्स हैं उनको वो अच्छे से जानकर फिर उन्हें रिप्रेजेंट कर सकें। तो इस वक्त पे गांधी जी ने श्री गोपाल कृष्ण गोखले को अपना पॉलिटिकल गुरु माना था। So Gopal Krishna Gokhale was the political guru of Gandhi ji. तो इनके आइडियाज से, इनके आइडियोलॉजी से गांधी जी बहुत इंस्पायर्ड थे। So the answer is C, Gopal Krishna Gokhale. Fourth question आपके पास आ जाता है, the boundary between India and Pakistan was demarcated by. 1947 में जब इंडिया और पाकिस्तान डिसाइड हो गया कि ये दो अलग-अलग कंट्रीज बनेंगे, तो एक कमीशन बिठाई गई ब्रिटिश की तरफ से, which was headed by a particular person. So वो पर्सन कौन थे जिन्होंने बाउंड्री डिमार्केट करने वाली कमीशन को हेड किया? The answer is sir Cyril Radcliffe. और यही कारण है कि इंडिया और पाकिस्तान की जो बाउंड्री है उसे रेडक्लिफ लाइन भी कहा जाता है। It is also known as the Radcliffe line, right. तो इसके बारे में बहुत कंट्रोवर्सी भी हुई थी। ये कहा गया था कि जो लाइन है वो बहुत ही थॉटलेसली डिज़ाइन कर दी गई थी। तो कई ऐसे एरियाज जो हिंदू मेजॉरिटी थे या जो पंजाबी स्पीकिंग मेजॉरिटी थे या जिन्हें एक्चुअली इंडिया में होना चाहिए था वो पाकिस्तान में चले गए थे, एंड वाइसे वर्सा। तो बाउंड्री पर रहने वाले बहुत से लोगों को ये पता नहीं था इंडिपेंडेंस वाले दिन तक कि हम इंडिया का पार्ट बनेंगे या पाकिस्तान का। जानबूझकर ब्रिटिश ने भी उस कमीशन के अवार्ड को डिले किया ताकि उसके बाद जो भी राइट्स होंगे उसकी जिम्मेदारी ब्रिटिश पर ना आए। सो जस्ट वन और टू डेज बिफोर पार्टीशन जो एक्चुअल बाउंड्री है वो डिस्क्लोज की गई थी। So it was very controversial as well. So Cyril Radcliffe is the answer. Next question, in which of the following states was referendum on accession held? तो जब इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ उस वक्त इंडिया में साढ़े पाँच सौ से भी ज़्यादा प्रिंसली स्टेट्स या फिर रियासतें थी। अब जो कैबिनेट मिशन प्लान इंडिया में आया था उसके अकॉर्डिंग इंडिया की जो एंटिटीज थी उन्हें दो तरीके से बांटा गया था, एक तो ब्रिटिश प्रोविंसेस और दूसरी प्रिंसली स्टेट्स। ब्रिटिश प्रोविंसेस को फर्दर दो हिस्सों में बांटा गया था, India and Pakistan. तो इसका मतलब ये था कि जो कैबिनेट मिशन था वो ये प्रपोज करता था कि प्रिंसली स्टेट्स के पास ये ऑप्शन होगी that they can either go to India, second they can go to Pakistan, और third they may even choose to remain independent. तो उन सारी रियासतों को इंडिया में इंटीग्रेट करने का काम किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो बहुत सारी ऐसी रियासतें थी जो या तो इंडिया का पार्ट बन गई या फिर पाकिस्तान का, डिपेंडिंग अपॉन कि वो किस कंट्री के साथ उनकी बाउंड्री जो है वो आ रही है, because they were not congruous. तो सारी प्रिंसली स्टेट्स मान गई थी, लेकिन चार पांच ऐसी प्रिंसली स्टेट्स थी जो इंडिया का पार्ट बनने के लिए तैयार नहीं थी, जिसके रूलर्स इंडिया का पार्ट बनने के लिए तैयार नहीं थे, including Jammu and Kashmir, including Junagadh, Travancore, Hyderabad. So all these princely states, they did not want to become part of India और their rulers did not want to become part of India. तो उन सभी प्रिंसली स्टेट्स को इंडिया में अलग-अलग तरीके से इंटीग्रेट किया गया। कहीं पर लोगों ने जो है वो रिवोल्ट कर दिया कि हमें इंडिया का पार्ट बनना है, तो वहाँ पर वहाँ के रूलर्स ने जब इंडियंस को सप्रेस किया तो फिर इंडिया ने अपनी आर्मी भेजी। तो क्वेश्चन ये है कि इनमें से कौन सी ऐसी प्रिंसली स्टेट है जिसे रेफरेंडम से एक्सीड किया गया था, यानी कि जहां पर वोटिंग करा के देखा गया था कि वहां के लोग इंडिया का हिस्सा बनना चाहते हैं या फिर वो इंडिपेंडेंट रहना चाहते हैं या फिर वो पाकिस्तान का पार्ट बनना चाहते हैं। So the answer to this question is D, Junagadh. तो जो मॉडर्न डे गुजरात स्टेट है वो प्रिंसली स्टेट थी जूनागढ़, तो उसकी बाउंड्री जो है वो पाकिस्तान के साथ भी लगती है। तो उसमें ये डाउट था, वहाँ का रूलर जो था वो पाकिस्तान के साथ जाना चाहता था, लेकिन वहाँ के जो लोग थे वो इंडिया का पार्ट बनना चाहते थे। तो जब लोगों ने रिवोल्ट किया तो इंडिया ने अपनी आर्मी भेजी, फिर वहाँ पर प्लेबिसाइट या फिर रेफरेंडम जो है वो कराया गया और 91% लोगों ने इंडिया का पार्ट बनना जो है वो मंजूर किया। And that is how it acceded to India. So that is the story of Junagadh. Another question, at the time of partition, the government in Northwest Frontier Province was constituted by whom? तो 1947 15th अगस्त को नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में कौन सी सरकार चल रही थी? Now at the time of independence there were 11 British provinces. तो उन 11 ब्रिटिश प्रोविंसेस में सरकारें चल रही थी, तो उनमें से नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस में किसकी सरकार चल रही थी? The answer is A, Congress party. So Khan Abdul Jabbar Khan was the chief minister of North West Frontier Province और उस वक्त वहां पे कांग्रेस पार्टी का रूल था, but it became a part of modern day Pakistan. तो वो पाकिस्तान में चला गया।
तो ज़्यादातर जो आपके क्वेश्चंस हैं you can see they are from the modern India. तो एंशिएंट और मिडीवल से ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल क्वेश्चंस थे and most of the questions were from modern Indian history and a bit of Punjab touch was there in the entire history portion. तो ये क्वेश्चंस हैं जो आपको अच्छे से करने हैं। Next again a modern Indian history question, that too from Punjab state. तो ये पोस्ट इंडिपेंडेंस का क्वेश्चन है। The Punjab Reorganisation Act which created the states of Punjab and Haryana in 1966 was enacted on the basis of the recommendation of which commission? 1966 में पंजाब को बाइफर्केट किया गया था, पंजाबी स्पीकिंग एरियाज पंजाब बन गए थे, हिंदी स्पीकिंग एरियाज हरियाणा बन गए थे और जो कुछ हिली एरियाज थे वो यूनियन टेरिटरी ऑफ हिमाचल प्रदेश का पार्ट बन गए, जो कि उसके 5 साल बाद 1971 में एक अलग स्टेट बन गई। So the question here is कि जो पंजाब रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट है ये कौन सी कमीशन की रिकमेंडेशन पर बनाया गया था? The answer here would be C, Shah commission. So 1966 में शाह कमीशन के रिकमेंडेशन पर यह एक्ट पास किया गया और पंजाब को बाइफर्केट कर दिया गया। Another question, who is the supreme commander of the armed forces of India? ये सीधा-सीधा क्वेश्चन है पॉलिटी से, that who is the supreme commander of the armed forces. तो आंसर यहाँ पर आपका आएगा A, the president of India. तो प्रेसिडेंट जो है उनके पास मिलिट्री पावर्स होती हैं। President is the supreme commander of army, navy and air force. So A is the correct answer. Ninth question again from polity. The vice president is the ex officio chairman of. Vice president किस बॉडी के एक्स ऑफिशियो चेयरमैन होते हैं? Now ex officio here means by virtue of being in that office, by virtue of being in the office. अब ये कौन से ऑफिस की बात हो रही है? The office of vice president of India. So ex officio का मतलब है कि वाइस प्रेसिडेंट होने के नाते वो किस बॉडी के ऑटोमेटिकली चेयरमैन बन जाते हैं। That is the meaning of ex officio. So vice president is the ex officio chairman. तो जो भी कोई इंसान वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया होगा वो ऑटोमेटिकली कौन सी बॉडी का चेयरमैन माना जाएगा? Options are Rajya Sabha, National Development Council, NITI Aayog and none of the above. The answer is A, Rajya Sabha. तो राज्यसभा जो कि पार्लियामेंट का अपर हाउस होता है, it is headed by the vice president of India. और ये स्कीम जो है हमने अडॉप्ट की है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका से। यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में भी जो अपर हाउस है दैट इज सेनेट, और सीनेट को हेड करते हैं vice president of United States of America. So A Rajya Sabha is the answer.
Next question, the Parliament of India consists of. Parliament of India में कौन-कौन आता है? Because parliament, when we say the word parliament, it does not simply mean a single entity. काफ़ी सारी एंटिटीज कंबाइन होकर पार्लियामेंट ऑफ इंडिया बनती हैं। सो पार्लियामेंट की टेक्निकल डेफिनेशन ये है that all the organ, all the bodies that together come together to make a law. जो लॉ बनाने के लिए सारे के सारे लोग इकट्ठे आते हैं उन सबको मिलाकर पार्लियामेंट बनती है। सो लॉ कैसे पास होता है? पहले एक हाउस में पास होगा, फिर दूसरे हाउस में जाएगा and then it is signed by the president. तो यहाँ पर देखते हैं options. Options A, the president, Lok Sabha and Rajya Sabha. Options B, the Lok Sabha and Rajya Sabha only. Option C, the Lok Sabha, the prime minister and the speaker. And option D, none of the above. तो उस एक्सप्लेनेशन के according the answer should be the president, the Lok Sabha and the Rajya Sabha. तो कोई भी लॉ है, अगर वो ऑर्डिनरी बिल है तो वो किसी भी हाउस में पहले इंट्रोड्यूस हो सकता है, फिर दूसरे में पास होगा, फिर वो प्रेसिडेंट के साइन के बाद ही लॉ बनेगा। अगर वो मनी बिल है, सिर्फ उस केस में वो पहले लोकसभा में जाएगा, उसके बाद राज्यसभा में, and then to the president of India. So in any case दोनों हाउसेज प्लस प्रेसिडेंट, ये तीनों मिलकर ही किसी लॉ को पास कर सकते हैं। That is why all these together form the part of the parliament of India. So option A is the correct answer. Which of the following state sends maximum representatives to the Lok Sabha? Lok Sabha में सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव या एमपीज कौन सी स्टेट जो है वो भेजती है? अब अगर आपको ये सारे के सारे लोकसभा की सीट्स नहीं भी याद हैं तो इसको समझने का या इसको एक इंटेलिजेंट गेस करने का तरीका ये है कि जो राज्य लोकसभा की और राज्यसभा की सीट्स होती हैं, they are proportional to the population of the state. तो अगर यहाँ पे क्वेश्चन है कि सबसे ज़्यादा लोकसभा में किस स्टेट से लोग जाते हैं, तो आपको अगर स्टेट्स की पॉपुलेशन का थोड़ा सा भी आइडिया है then you can guess Himachal Pradesh, Madhya Pradesh, West Bengal and Uttar Pradesh. इसमें से अगर हम एलिमिनेट करना चाहें तो सबसे कम पॉपुलेशन जो है वो हिमाचल प्रदेश की है। सो हिमाचल प्रदेश तो जो है वो बिल्कुल ही रेस से बाहर हो जाता है। So lowest, one of the lowest population in India is in Himachal Pradesh, तो वो तो बिल्कुल ही बाहर हो जाएगा। देन जो मध्य प्रदेश है इसमें पॉपुलेशन मॉडरेट है। Madhya Pradesh and West Bengal moderate to high population, and Uttar Pradesh has the highest population in India. So the answer is Uttar Pradesh. और उत्तर प्रदेश से 80 लोकसभा सीट्स जो है वो इलेक्ट की जाती हैं। इसे कई बार मिनी पार्लियामेंट ऑफ इंडिया भी कहा जाता है कि उत्तर प्रदेश जो है, उत्तर प्रदेश की असेंबली जो है उसमें 400 से ज़्यादा एम एल एज हैं और उत्तर प्रदेश पूरे लोकसभा का सबसे बड़ा पोर्शन कंट्रीब्यूट करता है। So 80 members are elected to the Lok Sabha. और पंजाब की अगर हम बात करें, since it is a Punjab exam, तो पंजाब से कुल 13 सीट्स जो है लोकसभा की वो होती हैं। So there are 13 representatives to the Lok Sabha from Punjab.
Next question, the source of three important narcotic drugs bhang, ganja and hashish is one and the same plant. Which of the following is that plant? तो एक ही प्लांट है जिससे ये तीनों नार्कोटिक ड्रग्स जो है वो ऑब्टेन की जाती हैं, वो कौन सा प्लांट है? ये क्वेश्चन इसलिए स्पेसिफिकली पूछा जाता है बिकॉज पंजाब को ड्रग प्रॉब्लम से अटैच करके देखा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि अलग-अलग नार्कोटिक ड्रग्स कौन-कौन से प्लांट से बनती हैं। The options are A henbane, B Indian hemp, C poppy and D rauwolfia. The answer is B Indian hemp. तो इस प्लांट से ये सारी की सारी ड्रग्स जो है वो बनती हैं, और जो पॉपी है इससे बनता है ओपियम, ओके, जिसे हम अफीम भी कहते हैं। Next question, the governor of a state holds office. एक स्टेट का गवर्नर कब तक ऑफिस होल्ड करता है? Options are during the pleasure of the president, या जब तक वो चीफ मिनिस्टर का कॉन्फिडेंस एंजॉय करता है, या जब तक वो स्टेट काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का कॉन्फिडेंस एंजॉय करता है, या जब तक वो स्टेट लेजिस्लेचर का कॉन्फिडेंस एंजॉय करता है। Now the answer here is during the pleasure of the president. तो गवर्नर को इलेक्ट करने का कोई क्राइटेरिया नहीं है, गवर्नर को नॉमिनेट करने का कोई क्राइटेरिया नहीं है, उसको रिमूव करने का कोई प्रोसीजर नहीं है। So a governor is directly appointed by the president and can be removed by the president any time. So the answer is during the pleasure of the president. The Constitution has vested the residuary powers with the center. Schedule 7 of the Constitution के अकॉर्डिंग तीन लिस्ट्स बनाई गई हैं, the union list, the state list and the concurrent list. Union list में वो सब्जेक्ट्स हैं जिन पे सिर्फ पार्लियामेंट लॉ बना सकती है, स्टेट लिस्ट में वो सब्जेक्ट्स हैं जिन पे सिर्फ स्टेट लेजिस्लेचर लॉ बना सकता है, और कंकरेंट लिस्ट में वो सब्जेक्ट्स हैं जिन पर दोनों लॉ बना सकते हैं, पार्लियामेंट भी और स्टेट लेजिस्लेचर भी। लेकिन अगर उनमें कॉन्फ्लिक्ट होता है, क्योंकि एक ही सब्जेक्ट पे दोनों लॉ अगर बना दें, तो उस केस में पार्लियामेंट का लॉ जो है वो प्रिवेल करेगा ओवर द स्टेट लॉ। उसके अलावा चौथी एक पावर आती है, that is the residuary power. So the residuary powers are those powers which are not there in any of the three lists. कई बार कोई ऐसा सब्जेक्ट आ सकता है जो किसी लिस्ट में ना हो, कोई नया सब्जेक्ट बन सकता है, तो उसके ऊपर लॉ बनाने की पावर जो है वो पार्लियामेंट के पास होती है। लेकिन अगर इस मैटर में कोई कोई कंफ्लिक्ट आ जाए तो उस कंफ्लिक्ट को सॉल्व करने की पावर किसके पास है? Who is the final authority to decide whether a matter falls under the residuary powers और नॉट? क्या वो रेजिडुअरी पावर है या नहीं, ये डिसाइड करने की फाइनल अथॉरिटी है the Supreme Court of India. So the Supreme Court of India is the final authority.
Next question, the Controller and Auditor General submits his annual report regarding the center to whom? Controller and Auditor General एक कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी है जो कि सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट्स के अकाउंट्स को ऑडिट करते हैं। ये देखते हैं कि जितने भी बजट में उन्होंने प्रोविजंस दी हैं वो सही हैं या गलत। तो सेंटर का जो अकाउंट ऑडिट करता है कैग, तो वो अपनी रिपोर्ट किसे सबमिट करते हैं? The answer is to the president of India. हाँ, प्रेसिडेंट जो है उसके बाद उस रिपोर्ट को पार्लियामेंट में भेज देते हैं, then it goes to the parliament. So it procedure is like this. लेकिन सबसे पहले वो जो सीएजी है वो अपनी रिपोर्ट सबमिट करते हैं प्रेसिडेंट को, और क्योंकि ये सेंटर के कॉन्टेक्स्ट में है इसलिए ये प्रेसिडेंट को सबमिट करते हैं। यही रिपोर्ट जो स्टेट की होती है वो सबमिट करेंगे गवर्नर को। सो सीएजी जो सेंटर का अकाउंट ऑडिट करते हैं उसकी रिपोर्ट देते हैं प्रेसिडेंट को, और अगर स्टेट का अकाउंट ऑडिट करते हैं तो उस स्टेट के गवर्नर को वो रिपोर्ट भेज देते हैं। Sixteenth question, sixteenth question. So history और पॉलिटी और उसके बाद अब थोड़े से कल्चर से क्वेश्चन है, culture specifically from Punjab perspective. So sixteenth question was, who among the following acted as a scribe to write Adi Granth? Adi Granth, अब ये आपकी सिख हिस्ट्री से क्वेश्चन आ गया, सिख मॉडर्न हिस्ट्री से आपका क्वेश्चन आ गया है। तो यू कैन सी जो क्वेश्चंस हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ज़्यादा ट्विस्टेड क्वेश्चंस नहीं है, चाहे वो हिस्ट्री के हों चाहे वो पॉलिटी के हों। So you should revise, taking these questions as a guide, you should revise the history and polity entirely. तो आदि ग्रंथ लिखते हुए स्क्राइब कौन थे, यानी कि किन्होंने अपने हाथों से आदि ग्रंथ को पहली बार लिखा? The options are A Bhai Buddha ji, B Bhai Gurdas ji, C Bhai Mardana ji और D none of the above. The answer is B Bhai Gurdas ji. तो भाई गुरदास जी ने अपने हाथों से आदि ग्रंथ को लिखा था, he was the scribe. Seventeenth question, who among the following had been the first recipient of Sahitya Akademi Award in Punjabi language? तो ये सारे कीवर्ड्स हैं, आपने इनमें से कोई भी कीवर्ड को मिस नहीं करना है। फर्स्ट रिसिपिएंट भी बताना है, वो भी साहित्य अकेडमी अवार्ड के, और वो भी पंजाबी लैंग्वेज में। The options are A Amrita Pritam, B Bhai Vir Singh, C Dilip Tiwana और D Gurdial Singh. Now all the four are very very prominent names in Punjabi literature. In fact Punjabi literature के अगर चार सबसे बड़े नाम लिखने हो तो ये चार आपके सामने लिखे हुए हैं। The answer to this particular question is Bhai Vir Singh. So Bhai Vir Singh was the first recipient of Sahitya Akademi Award in Punjabi language.
Next question, who among the following was the founder president of Ghadar Party? अब गदर पार्टी से ये दूसरा क्वेश्चन है, अगर आप नोटिस करेंगे एक ही साल में गदर पार्टी से दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, राइट। पहले उसका हेडक्वार्टर पूछा गया था, अब उसके फाउंडर प्रेसिडेंट। और गदर पार्टी जो है ये पंजाब से बहुत ज़्यादा एसोसिएट करके देखी जाती है because most of the leaders were Sikhs and Punjab की इसमें पार्टिसिपेशन बहुत थी। कामागाटा मारू इंसिडेंट जो है इस कॉन्टेक्स्ट में आपको अच्छे से करना है। So who was the founder president of Ghadar Party? Options Lala Lajpat Rai, Sardar Ajit Singh, Sohan Singh Bhakna and Baba Kharak Singh. So the answer to this question is C, Sohan Singh Bhakna. So he was the founder president of Ghadar Party. 19th question, which of the following dances is not performed by women? So Punjab के फोक डांसेस हैं, ट्रेडिशनल डांसेस हैं, चार आपको ऑप्शंस हैं, सम्मी, गिद्दा, किकली एंड लुड्डी। तो इन चारों में से कौन सा डांस है जो विमेन परफॉर्म नहीं करती हैं? इसका मतलब ये तो क्लियर है कि तीन डांसेस इसमें से विमेन स्पेसिफिक हैं, जिसमें गिद्दा जो है वो बहुत ही कॉमन है, किकली भी बहुत कॉमन है। सो बचे सम्मी और लुड्डी, ये दो ऐसे डांसेस हैं जो ज़्यादातर हम लोगों ने नाम नहीं सुने होते। अगर आप पंजाब से नहीं हैं तो जनरली हो सकता है आपने ये नाम ना सुने हो। The answer here is Luddi. So Luddi is a dance which is performed by men, right? So Punjab के जितने भी यूथ फेस्टिवल्स होते हैं, जितने भी ट्रेडिशनल फेस्टिवल्स होते हैं, उनमें लुड्डी जो है वो मेन परफॉर्म करते हैं। So the answer is D, men. So Punjab के कल्चर से, पंजाब के डांसेस, पंजाब के लिटरेचर से आपको डायरेक्ट क्वेश्चंस पिछली बार पूछे जा चुके हैं। Twentieth question is the Naked Triangle. The Naked Triangle is an autobiography of. अब यहाँ पर जो चार नाम आपको ऑप्शंस में दिए गए हैं, they are also associated with Punjab. So Punjab के लिटरेचर से ये एक और क्वेश्चन है। The options are A Balraj Sahni, B Balwant Gargi, C Jaswant Singh Kanwal and D Kartar Singh Duggal. Very very prominent names in Indian artistry and in Indian theatre. Balwant Gargi तो एक बहुत ही बड़ा नाम है इंडियन थिएटर में, और coincidentally it is also the answer to this question. So the Naked Triangle is the autobiography of Balwant Gargi, right? So इन सारे क्वेश्चंस को अगर आप ध्यान से एनालाइज करें तो आप पाएंगे कि कोई भी क्वेश्चन जो है वो डिफिकल्टी लेवल में ज़्यादा नहीं है। इनका difficulty level easy to moderate मैं कहूँगा। कुछ तीन चार क्वेश्चन ऐसे थे जो मॉडरेट डिफिकल्टी वाले थे, बट डिफिकल्ट जो है वो एक भी क्वेश्चन इनमें से नहीं है। तो मतलब सारा का सारा जो आपकी परफॉर्मेंस है वो आपकी रिवीजन पे डिपेंड करती है, because none of the questions, अगर आपने ध्यान से देखा हो, none of the questions is analytical in nature. आपको कहीं पे भी एनालिसिस नहीं करना है। ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो फैक्ट बेस्ड पूछे गए हैं और एग्जाम के नीड के अकॉर्डिंग अगर आप प्रिपेयर करेंगे you can score really well. तो पंजाब की हिस्ट्री, इंडिया की modern history, you should pay special emphasis on Indian freedom movement. So Indian freedom movement, post independence history और पॉलिटी में जो भी आपके फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस हैं, फॉर एग्जांपल जितनी भी डेजिग्नेशंस हैं उन्हें ओथ कौन दिलाते हैं, राइट, उनकी कौन-कौन से हाउसेज होते हैं, डेफिनेशंस, जो भी बिल्कुल बेसिक पॉलिटी के फैक्ट्स हैं और हिस्ट्री के फैक्ट्स हैं, you should revise them properly because you can expect very straightforward direct questions from modern history and from your polity. उसके अलावा अगर पंजाब की बात करें तो पंजाब के कल्चर में से स्पेसिफिकली डांसेस, लिटरेचर, इन दो फील्ड से क्वेश्चन पूछे गए हैं। उसके अलावा पंजाब की हिस्ट्री में, पंजाब की हिस्ट्री में आपको स्पेसिफिक एम्फेसिस देना है किन चीज़ों पर, एक तो द सिख गुरु पीरियड। तो गुरु पीरियड में अगर पिछली बार क्वेश्चन नहीं पूछा गया, दैट डज नॉट मीन कि अब भी नहीं पूछा जा सकता। This is a portion, this is an area which is unexplored, काफ़ी ज़्यादा ये एक्सप्लोर नहीं किया गया, तो you can expect at least one और टू क्वेश्चंस फ्रॉम सिख गुरुज। तो उनकी क्रोनोलॉजी, उनके से साथ रिलेटेड सारे के सारे फैक्ट्स ये आपने अच्छे से प्रिपेयर करने हैं। After that you can also expect some questions from the post Guru period, यानी कि महाराजा रंजीत सिंह या फिर उसके बाद जो बाकी का जो सिख पीरियड रहा है वो सारा आपने कवर करना है। And the third thing is your post independence Punjab. Post independence का मतलब the creation of and the bifurcation of Punjab, then this Dhar commission, the reorganisation of states, Punjabi Suba Morcha, then, uh, this princely state movement, तो उसमें पंजाब की क्या इन्वॉल्वमेंट थी, इस पीरियड से भी, इस एरिया से भी आप क्वेश्चंस एक्सपेक्ट कर सकते हैं। So these are the two things that you have to understand from the history perspective. और अगर हम बात करें पॉलिटी की, पॉलिटी में आपको जो फैक्ट्स हैं वो बहुत अच्छे से रिवाइज करने हैं। जितने भी आपके वन वर्ड या वन स्टेटमेंट फैक्ट्स हैं वो आपको अच्छे से रिवाइज करने हैं। सो, अगर आप ये कर लेते हैं, you have a very good chance of scoring in the general knowledge section of this particular paper. Alright, so this is the first video in this series. For the second video also stay tuned and all the best for your preparation. Thank you and have a nice day.